हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं हूं आपका दोस्त prabal और एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं अपने चैनल darshanik bharat में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं spinoza darshan पर। देकार्ट के बाद हमें इस दर्शन को पढ़ना चाहिए। देकार्ट पर हमारे वीडियोस पहले ही उपलब्ध हैं, तो पहले देकार्ट दर्शन को आप पढ़ें और उसके बाद आप इस वीडियो पर आएँ। तो आज के इस वीडियो में हम देकार्ट spinoza के बारे में कुछ सामान्य बातें या कुछ सामान्य जानकारी लेने वाले हैं जो हमारे इस दर्शन को समझने के लिए हमें पता होना ज़रूरी है। तो चलिए शुरू करते हैं। जैसे कि हम जानते हैं, देकार्ट, spinoza और लाइबनिज ये तीनों ही क्या हैं, बुद्धिवादी दार्शनिक हैं। तो spinoza का दर्शन भी देकार्ट के बाद आता है और ये भी क्या है, एक बुद्धिवादी दार्शनिक हैं, यानी रेशनलिस्ट हैं ये। बुद्धिवादी दार्शनिक वे दार्शनिक होते हैं जो यह मानते हैं कि यथार्थ ज्ञान की प्राप्ति का साधन जो है वो एकमात्र साधन है, वह है हमारी बुद्धि। ठीक है, और इसके विपरीत जो दूसरे हैं वो होते हैं अनुभववादी। अनुभववादियों का ये मानना होता है कि यथार्थ ज्ञान जो है हमें केवल अनुभव द्वारा ही प्राप्त हो सकता है। ठीक है, तो spinoza जो हैं वो देकार्ट का जो दर्शन है उसमें सुधार करते हैं, उसको और अधिक परिष्कृत करते हैं। तो इन्होंने देकार्ट के दर्शन को ही सुधारों के साथ आगे बढ़ाया है। अपने जीवन काल में इनके जो दर्शन है, इनके जो दार्शनिक विचार हैं, वैसे तो ये एक कांच का काम करने वाले व्यक्ति थे जिनका काम था जो लेंस होते हैं, ग्लास जो होता है उस पर पॉलिश करना। लेकिन बाद में इन्होंने एक बहुत ही सफल दार्शनिक जीवन बिताया है और जिसमें इनका जो दार्शनिक साहित्य है वो समाहित है और वही हमें इनके दार्शनिक विचारों से परिचित कराता है। तो इन्होंने अपने जीवन काल में काफ़ी किताबें लिखी थी, काफ़ी ग्रंथ लिखे थे दर्शन पर आधारित। उनमें से कुछ ये हैं: Descartes Principia Philosophy, Tractatus Tractatus Theological Politics और एथिक्स। ये जो एथिक्स जो है इनकी, ये बहुत ज़्यादा फेमस बुक है एथिक्स। तो इसमें इनके नीति शास्त्र से संबंधित विचार तो मिलते ही हैं, साथ में इनके दार्शनिक विचार भी इसमें हमें मिल जाते हैं।
जिनमें हम आगे देखेंगे कि इनका द्रव्य विचार, गुण और पर्याय आदि के विषय में भी ये ग्रंथ हमें जानकारी देता है। तो इन्होंने अपने जीवन काल में बहुत सारे ग्रंथ लिखे थे और दर्शन को समृद्ध बनाया था। तो डेकार्ट जो हैं, हमने देखा था कि डेकार्ट एक गणितज्ञ थे और उनका दर्शन जो है, उनका उद्देश्य ये था कि दर्शन को भी गणित की तरह यथार्थ बनाया जाए, है ना। तो वैसे ही स्पिनोजा का दर्शन भी बिल्कुल डेकार्ट की परिपाटी पर था और उन्होंने भी अपनी जो दार्शनिक प्रणाली जो अपनाई है उसका स्वरूप भी कैसा है, गणितीय स्वरूप। ठीक है, तो इन्होंने ज्यामितीय या रेखा गणितीय जो है आधार पर इनकी दार्शनिक प्रणाली चली है। स्पिनोजा जो है वो ईश्वर को भी एक गणितज्ञ मानते थे। उनका ये मानना था कि जो ईश्वर, इनका पहले तो ये बता दूं कि ईश्वर ऐसा ईश्वर नहीं है जैसे हमारे यहाँ पे होता है, है ना, सर्वशक्तिमान या गुणों से संपन्न ईश्वर, है ना, दयालु आदि जो गुण, ये ईश्वर जो है ये मूल कारण इन्होंने माना है, यानी द्रव्य माना है। हम अगले वीडियो में इसको देखेंगे जब हम स्पिनोजा का दार्शनिक द्रव्य विचार पढ़ेंगे। तो वे मानते हैं कि ईश्वर भी जैसे गणित में जो रिजल्ट होता है, जो परिणाम होता है प्रत्येक प्रश्न का, वो निर्धारित परिणाम होता है। तो वो स्पिनोजा ये मानते हैं कि इस संसार में भी प्रत्येक चीज़ का जो परिणाम है वो पहले ही निर्धारित है। ठीक है, तो वे ये मानते थे कि ईश्वर ने इस जगत की रचना गणितीय सिद्धांतों के आधार पर की है और यहाँ पर सारा कुछ पहले से ही निर्धारित है। बिल्कुल ऐसे ही विचार रखते हैं नियतिवादी दार्शनिक। जो नियतिवादी दार्शनिक होते हैं वो ये मानते हैं कि जो है भाग्य जैसी चीज़ को मानते हैं, वो ये मानते हैं कि सब कुछ जो है वो पहले से ही निर्धारित किया जा चुका है। हमारे यहाँ पे भी जो नियतिवादी दार्शनिक अपने यहाँ भी पढ़ने को मिलते हैं वो यही कहते हैं कि सब कुछ पहले से ही प्री प्लान्ड है, पहले से ही यानी पूर्व निर्धारित है सब कुछ, आप उसको बदल नहीं सकते। जैसे गणित में प्रश्न का जो उत्तर है वो निर्धारित होता है कि क्या इसका उत्तर आना है, वैसे ही स्पिनोजा के अनुसार सब कुछ पहले से ही निर्धारित है। तो उन्होंने मनुष्य की जो है, ऐसा कहते हैं, इन पे आरोप लगा, एक आलोचना में इनकी आलोचना जब की जाती है तो ये कहते हैं कि इन्होंने ये कैसे हैं कि नियतिवादी दार्शनिक हैं जिन्होंने मनुष्य की स्वतंत्रता खत्म कर दी है, क्योंकि मनुष्य को यह समझा दिया है कि पहले से ही तुम्हारा जो है सब कुछ पहले से ही पूर्व निर्धारित है। आगे हम देखते हैं कि इन्होंने इनके जो इनका जो दर्शन है वो देखते हैं कि इन्होंने अपने दर्शन में किस किस चीज़ की बात की है और हमें जो है वो क्या क्या पढ़ना है इनके दर्शन में। तो ये डेकार्ट के रास्ते पर ही चले हैं, गणित को इन्होंने भी अपनाया है, लेकिन इनकी कुछ मौलिक चीज़ें भी इनके दर्शन में हमें देखने को मिलती हैं। जैसे कि इन्होंने ईश्वर विचार को सुधार, काफ़ी सुधार दिया है डेकार्ट के ईश्वर विचार जो है उसको इन्होंने काफ़ी परिष्कृत किया है और स्पिनोजा के जो ईश्वर विचार है उसको और ज़्यादा सुधारा है लाइबनिज ने, जिनके बारे में हम स्पिनोजा के बात पढ़ेंगे। डे डेकार्ट, स्पिनोजा और लाइबनिज तीनों ही क्या हैं, बुद्धिवादी दार्शनिक हैं और क्रम से इनका दर्शन पढ़ा जाता है इसी क्रम में, यानी डेकार्ट, फिर स्पिनोजा और उसके बाद लाइबनिज। तो spinoza के दर्शन में किन किन चीज़ों पे बहुत अच्छे से अध्ययन किया गया है, वे हैं द्रव्य यानी सब्सटेंस, ईश्वर। ये दोनों अलग अलग चीज़ें नहीं हैं, आप समझ लें कि द्रव्य और ईश्वर जो है वो दो अलग चीज़ें नहीं हैं spinoza के दर्शन में, दोनों एक ही चीज़ें हैं। इसके अतिरिक्त गुण यानी एट्रीब्यूट्स को और पर्याय जो बदलते रहते हैं यानी मोड्स, उनके बारे में साथ ही नीति शास्त्र पर भी विस्तार से इनके दर्शन में चर्चा की है और हमें ये सब पढ़ने को मिलना है। spinoza का जो ईश्वर विचार है वो डेकार्ट जो है उनके ईश्वर विचार से भिन्न है। ठीक है, spinoza जो है उनका ईश्वर विचार, जैसे कि जो डेकार्ट थे वो ये मानते थे कि तीन द्रव्य हैं, तीन द्रव्यों को उन्होंने स्वीकार किया है, एक ईश्वर, एक चित्त और एक अचित, यानी ईश्वर, मन और शरीर, इन तीन चीज़ों को उन्होंने द्रव्य के रूप में स्वीकार किया है, सब्सटेंस। ठीक है, द्रव्य क्या होता है, उन्होंने इसकी परिभाषा दी है। द्रव्य वह है जिसका अपना स्वतंत्र अस्तित्व हो, है ना, जो अपने अस्तित्व के लिए किसी पर निर्भर ना करे, वह द्रव्य है, यानी वह सब्सटेंस है। बिल्कुल सेम परिभाषा द्रव्य की spinoza ने ली है। ठीक है, लेकिन लाइबनिज ने, हम आगे देखेंगे, उस परिभाषा में परिवर्तन किया है द्रव्य की परिभाषा में। तो जो डेकार्ट हैं वो, जो spinoza हैं वो डेकार्ट के ईश्वर विचार में सुधार करते हैं और वे जो ईश्वर विचार प्रस्तुत करते हैं वो है SARVESHWARVADA. यानी वे ये कहते हैं कि द्रव्य जो है वो एकमात्र है ईश्वर, क्योंकि वे डेकार्ट पे ये डेकार्ट की आलोचना करते हुए कहते हैं कि डेकार्ट ने द्रव्य को परिभाषित ऐसे किया है कि वह किसी पर निर्भर नहीं करता, अपने सिवा, अपने अस्तित्व के लिए अपने सिवा किसी अन्य पर निर्भर नहीं करता। लेकिन जब हम देखते हैं कि चित्त और अचित को उन्होंने, यानी चित्त यानी मन और अचित यानी शरीर यानी जड़ पदार्थ को, दोनों को ईश्वर पर निर्भर बताया है, साथ ही इन चित्त और अचित दोनों को द्रव्य भी माना है। तो इनको द्रव्य कैसे माना जा सकता है जबकि ये अपने अस्तित्व के लिए ईश्वर पर निर्भर करते हैं? तो इस तरह से वे कहते हैं कि द्रव्य जो है वो केवल कितने हैं, एक है, वह है ईश्वर। तो द्रव्य और ईश्वर इनके दर्शन में, spinoza के दर्शन में द्रव्य को ही, द्रव्य जो है वही एकमात्र उसी को माना गया है, उसी को रियलिटी के रूप में, तत्व रूप में स्वीकार किया गया है। और द्रव्य और ईश्वर दो अलग चीजें नहीं है बल्कि एक ही हैं। ठीक है, तो ये कहते हैं कि इसी ईश्वर से, क्योंकि एक ही मात्र द्रव्य है ईश्वर और उसी से सारा संसार जो है उसका वो निर्मित हुआ है, है ना। तो जो कुछ भी हम देखते हैं वह ईश्वर है, जो कुछ भी है इस ब्रह्मांड में वह सब कुछ ईश्वर है और ईश्वर ही सब कुछ है। तो सब कुछ ईश्वर है और ईश्वर ही सब कुछ है, ऐसा मानने वाला जो विचारधारा होती है उसको कहते हैं SARVESHWARVADA की सब कुछ ईश्वर है। ये हमारे यहाँ पे उपनिषदों की जो ईश्वर विचार होता है, ये वहाँ माना जाता है कि इस संसार में प्रत्येक कण कण में ईश्वर का निवास है, ऐसा, ऐसी विचारधारा को हमारे उपनिषद भी रखते हैं। तो ये उस विचारधारा से मेल खाता है। साथ ही जो कहा जाता है कि हरितो जगता जगतो हरि, यानी हरि ही जगत है और जगत ही हरि है, इनमें कोई भेद नहीं है, यानी कि जगत और ईश्वर में कोई भेद ना माने और यह माने कि सर्वेश्वर वह है, यानी कि सभी जगह ईश्वर है, सब में ईश्वर समाहित है। तो इस विचार को, इस ईश्वर विचार को कहते हैं SARVESHWARVADA. ठीक है, SARVESHWARVADA की जो विपरीत विचारधारा होती है वो कहलाती है अनेक ईश्वरवाद, यानी जो अनेक ईश्वरों को, जल का देवता अलग माने, ठीक है, वायु का देवता अलग माने, अनेकों ईश्वर को स्वीकार करे, वह कहता है, कहलाता है, वह विचारधारा कहलाती है अनेक ईश्वरवाद। तो यहाँ जो spinoza है उनकी ईश्वर विचार जो है वो कहलाता है SARVESHWARVADA या पैंथिज्म। ठीक है, तो सब कुछ ईश्वर है और ईश्वर ही सब कुछ है, क्योंकि एकमात्र ही चीज सत्य है, वह है द्रव्य या ईश्वर इनके अनुसार। तो वही चीज जो है हमें इस रूप में दिखती है अपने पर्यायों के कारण। ये हम समझेंगे कि द्रव्य जो है अपने पर्याय के कारण इन अनेक सामग्रियों में कैसे बदल जाती है, घर मकान आदि में हम संसार में बहुत सारी चीज़ें देखते हैं, ये पर्यायों के कारण हमें अनेकता दिखाई देती है। spinoza अपने दर्शन में ऐसा बताते हैं। ये बात हम तब करेंगे जब गुण पर्याय हम पढ़ लेंगे। वो हमारे अभी तो spinoza का हमने द्रव्य विचार ही नहीं पढ़ाया है ना। इसके अतिरिक्त इनकी spinoza की तुलना किससे की जाती है? spinoza की तुलना की जाती है शंकर से, क्योंकि spinoza का जो ईश्वर है वो बिल्कुल शंकर के ब्रह्म के समान है। हमने अद्वैत वेदांत दर्शन पे काफ़ी सारे वीडियो यहाँ पर उपलब्ध कराए हैं, वो आप देखें। तो spinoza का ईश्वर या द्रव्य और शंकर का ब्रह्म, ये इनमें बहुत सारी समानताएं हैं। जैसे कि दोनों ही निर्गुण हैं, दोनों ही निराकार यानी फॉर्मलेस हैं, दोनों ही निर्व्यक्तित्वपूर्ण हैं यानी इनका कोई व्यक्तित्व नहीं है। और ये अवर्णीय लिख गया है, यहाँ लिखना है मुझे अवर्णीय यानी इनडेटर्मिनेट है, इनके बारे में कुछ भी नहीं कहा जा सकता है ना, और ये अद्वैत है। तो spinoza ने एक बात और यहाँ पे ध्यान देने की है कि spinoza ने केवल एकमात्र चीज को ही द्रव्य रूप में स्वीकार किया है, वह ईश्वर। और आपको ध्यान होगा डेकार्ट ने तीन द्रव्यों को स्वीकार किया है, ईश्वर, चित और अचित को, और बाद में वो कहते हैं कि दो ही हैं, चित और अचित। तो जो है तीन से वो दो पर आ जाते हैं, तो जब दो पर आते हैं तो वो कहलाते हैं द्वैतवादी। तो डेकार्ट जो हैं वो कहलाते हैं द्वैतवादी, यानी मूल तत्व के रूप में दो को स्वीकार करते हैं। यहाँ spinoza उनसे भिन्न है और वो एक तत्ववादी हैं, क्योंकि वह द्रव्य रूप में केवल एकमात्र ईश्वर को स्वीकार करते हैं। ठीक है, और spinoza का है ईश्वर शंकराचार्य के ब्रह्म से बहुत ज्यादा समानता रखता है। किन चीजों में? इन चीजों में।
ठीक है, तो जो डेकार्ट ने द्वैतवाद स्थापित किया था, ठीक है, डेकार्ट ने दो तत्व स्वीकार किए थे, तो डेकार्ट ने जो द्वै, जो द्वैतवाद स्थापित किया था, जो डुअलिज्म उन्होंने स्थापित किया था, उसको स्पिनोजा ने उसका खंडन कर दिया है और उन्होंने कहा है कि द्रव्य जो है वो एक है, क्या नाम है, वह है ईश्वर, क्योंकि जो आश्रित हो वह द्रव्य नहीं हो सकता। और डेकार्ट के जड़ और चेतन दोनों ही अपने अस्तित्व के लिए ईश्वर पर निर्भर करते हैं, अतः जड़ और चेतन ईश्वर के, जड़ और चेतन जो है वो द्रव्य नहीं है, उन्हें सब्सटेंस, परिभाषा के अनुसार उन्हें सब्सटेंस नहीं कहा जा सकता। ठीक है, तो ऐसे में केवल एकमात्र ही द्रव्य बचता है, वह है ईश्वर, और इसी एकमात्र द्रव्य को स्पिनोजा स्वीकार करते हैं। तो यहाँ क्या फर्क देखने को मिलता है, डेकार्ट ने द्वैतवाद स्थापित किया था, उसको खत्म करके स्पिनोजा ने एक तत्ववाद या एक बात को स्थापित या मोनिज्म को स्थापित किया है। लेकिन इसके साथ ही वे जो स्पिनोजा हैं वो गुणों के द्वैतवाद को बनाए रखते हैं। वे कहते हैं कि ये जो द्रव्य है या ईश्वर है उसमें चिंतन और विस्तार नाम के दो गुण होते हैं और इन्हीं दो गुणों के कारण यह नाना रूपों में हमें दिखाई देता है, यही द्रव्य इस संसार में। ठीक है, तो आपको ध्यान होगा कि ये चिंतन जो है वहां पर किसका गुण माना गया है डेकार्ट दर्शन में, चेतन पदार्थ का, और विस्तार किसका गुण माना गया है, जड़ पदार्थ का। लेकिन यहां पर इन दोनों गुणों को एक ही द्रव्य का गुण माना गया है, वह है ईश्वर। ये दोनों किसके गुण हैं, ईश्वर के गुणों के रूप में स्वीकार किया गया है। तो हम देखते हैं कि स्पिनोजा कौन है। स्पिनोजा एक बुद्धिवादी दार्शनिक हैं जो यह मानते हैं कि यथार्थ ज्ञान की प्राप्ति केवल और केवल तर्क बुद्धि के द्वारा ही संभव है। ये अनुभववाद के विरोधी हैं। ठीक है, जो यह मानते हैं कि अनुभव द्वारा ही सत्य ज्ञान प्राप्त हो सकता है। साथ ही ये डेकार्ट के विपरीत कैसे हैं, एक तत्ववादी हैं, क्योंकि यह एकमात्र द्रव्य के रूप में ईश्वर को स्वीकार करते हैं, यानी द्रव्य की संख्या इनके यहाँ पर एक है। साथ ही ये सर्वेश्वरवादी हैं, क्योंकि ये ये कहते हैं कि everything is God and God is everything, यानी सब कुछ ईश्वर है और ईश्वर ही सब कुछ है। तो सर्वेश्वरवादी हर चीज में ईश्वर है और हर चीज ईश्वर है, तो इसलिए सर्वेश्वरवादी हैं क्योंकि सब कुछ में ईश्वर है। वे धर्म विरोधी हैं, यानी उन्हें नास्तिक, उन्हें देखो एक बात और बता दूं, इनको नास्तिक भी कहा गया है स्पिनोजा को। ठीक है, तो इन पर नास्तिक होने का आरोप भी लगाया गया है, क्योंकि इनका जो ईश्वर है वो उपासनीय नहीं है, उसकी पूजा नहीं कर सकते आप। ठीक है, वो बिल्कुल वैसा ईश्वर नहीं है जैसे हमारे यहाँ माना जाता है उस तरह का, यानी जो धर्म में ईश्वर होता है उस धर्म वाले ईश्वर की तरह यह उपास्य नहीं है, ना यह दयालु, दयावान, सर्वज्ञ, सर्व आदि जैसे जो होते हैं ना व्यक्तिगत गुण जो होते हैं, जिसमें क्षमा भाव हो आदि वगैरह वगैरह, इन गुणों से भी ये शून्य है। ठीक है, तो क्योंकि ये निर्व्यक्तिक, निर्व्यक्तित्वपूर्ण है ये, है ना।
तो इसलिए इनको धर्म विरोधी भी कहा जाता है कि क्योंकि इन्होंने एक ऐसी चीज को ईश्वर कह दिया जो ईश्वर जैसी, जो सामान्य ईश्वर चलता है, जो क्रिश्चियनिटी में या हमारे यहाँ पर जो सामान्य ईश्वर यानी जो धर्म के अंदर अंतर्गत एक ईश्वर जो हमें देखने को मिलता है उससे बिल्कुल भिन्न है ये, क्योंकि उसकी पूजा नहीं कर सकते आप, है ना। तो इसलिए उनको नास्तिक माना गया। और जबकि कुछ लोग ये कहते हैं कि तो जो ये थे, जो spinoza थे, वो एक तरह से मतांध दार्शनिक थे, ईश्वर मतांध दार्शनिक। ईश्वर मतांध दार्शनिक ऐसा दार्शनिक जो हर चीज में ईश्वर को ढूंढे, जो कहे कि हर चीज में everything is God and God is everything, ठीक है। तो साथ ही उनके पक्ष में भी एक बात कहते हैं और कुछ लोग उन्हें नास्तिक भी कह सकते हैं, लेकिन ये पक्ष या विपक्ष की बात ना होकर उनके बारे में यथार्थ बातें बन जाती हैं कि उनके दर्शन से किस किस तरह की विचारधाराएं निकल के सामने आती हैं, ठीक है। हमें UPSC के पाठ्यक्रम के अनु-, अनुसार हमें क्या-क्या पढ़ना चाहिए? हमें पढ़ना चाहिए डेकार्ट का, ओ spinoza का द्रव्य विचार यानी सब्सटेंस क्या है यह जानना चाहिए, उनका ईश्वर विचार यानी SARVESHWARVADA को पढ़ना चाहिए यानी पैंथेइज्म को पढ़ना चाहिए। मन और शरीर का जो द्वैतवाद स्थापित किया था डेकार्ट ने, उसके विपरीत spinoza का समानांतरवाद पढ़ना चाहिए यानी पैरेललिज्म। और साथ ही हमें पढ़ना है इसमें गुण यानी एट्रीब्यूट्स और पर्याय, ठीक है। तो यह बहुत छोटा सा वीडियो था जिसका उद्देश्य था आपको spinoza दर्शन से एक तरह से परिचित कराना। ये इसलिए बनाया गया है ताकि आगे आने वाले वीडियो आपके लिए थोड़ा सरल हो जाए। आपने एक बार पूरे दर्शन को उनके, उनके पूरे दर्शन पे एक, एक नज़र डाल ली है ऐसा मान लीजिए आप, तो आने वाले वीडियो निश्चित रूप से आपके लिए बहुत ज़्यादा सहायक और सरल सिद्ध होंगे। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। देखने के लिए आप सभी का बहुत धन्यवाद और मिलते हैं अगले वीडियो में।